Hello friends, welcome back. तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं बात करने वाला हूं जो SSC GD 2021 का जो कट ऑफ है वो कितना रह सकता है हर कैटेगरी का, और अपकमिंग जो एग्ज़ाम है इनमें आप कितना जो स्कोर है वो करें, कौन सी सेक्शन में कितना स्कोर करें जो आपके लिए सेविंग रह सकता है, ठीक है। और कुछ सेक्शंस हैं जो बहुत ही हार्ड आ रही हैं और कुछ जो बहुत ही इजी आ रही हैं, सब डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। सबसे पहले मैं बात करूं आज का जो सेशन हो जाएगा, जैसे कि आपका जो एग्ज़ाम अभी चल रहा है, ठीक है, एग्ज़ाम अभी आपका चल रहा है, तो आपके एग्ज़ाम में क्या होगा, मैं बात करूं आपका जैसे इंग्लिश है, ठीक है, आपका कौन सा सब्जेक्ट हो जाएगा इंग्लिश। तो इंग्लिश का या हिंदी का, इंग्लिश और हिंदी का अगर आपका स्कोर 18, कितना स्कोर अगर आपका हो रहा है, अगर आपका स्कोर इंग्लिश और उसमें कितना हो रहा है 18, ठीक है, कितना हो रहा है 18 टू 22 के बीच हो रहा है, ठीक है, 18 टू 22, मैं सबकी बात कर रहा हूँ, लास्ट में आपको सब बता दूंगा कैटेगरी वाइज। इंग्लिश का 18 टू 22 के बीच हो रहा है। और उसके बाद बात करूँ आपका मैथ्स का, ठीक है, मैथ्स का अगर आप कितना स्कोर कर रहे हो, मैथ्स का अगर आप 15 प्लस जो स्कोर कर रहे हो, मैं पहले सेक्शन वाइज बता रहा हूँ, ठीक है, 15 प्लस। उसके बाद आपका जीके का, जीके का अगर आप स्कोर कर रहे हो, क्योंकि इसमें जो आपका करंट अफेयर्स है वो ज़्यादा आ रहा है, यानी कि ज़्यादा वो टफ आ रहा है, तो आपको इधर कितना मैथ्स का, जीके का अगर आप स्कोर कितना कर रहे हो, 15 प्लस जीके का स्कोर कर रहे हो। उसके बाद रीजनिंग का, रीजनिंग का अगर आप कितना कर रहे हो, 20 प्लस कर रहे हो, यानी कि आपका जो कितना हो जाएगा, अगर आपका रीजनिंग का 20 प्लस हो रहा है, इंग्लिश का अगर आपका 20 प्लस हो रहा है, क्योंकि इंग्लिश और हिंदी दोनों ऐसी सेक्शंस हैं जो आपको बिल्कुल मॉडरेट लेवल की आ रही हैं, ठीक है। उसके बाद मैथ्स और रीजनिंग में 15-15 प्लस आपको किए जाएं, 15 और 15 आपने मैथ्स और जीके में लाए, क्योंकि मैथ्स जो टाइम ले जिसको आता है, जो टॉप में रह रहा है कैंडिडेट, उनका छोड़िए, ठीक है। और जो इंग्लिश का आपका 22, रीजनिंग का 20, तो टोटल मैं बात करूं, टोटल बात करूं अगर आपका स्कोर 70 प्लस है, ठीक है, टोटल बात करूं सेफ टू सेफ, ये हो जाएगा सेफ स्कोर, ठीक है। आपको पता है हर स्टेट का अलग-अलग एसएससी जीडी का जो कट ऑफ है वो जाता है। अगर किसी कैंडिडेट का जो सेफ स्कोर है, जिसको सेफ हम मान सकते हैं, 70 प्लस स्कोर अगर आपने किया अपने एग्जाम में, तो आप अपने आप को सेफ जो मान सकते हो, ठीक है। एसएससी जीडी में 70 प्लस मार्क्स आपके इनफ हैं, आपको जो पीएफटी तक आपकी सिलेक्शन है वो करा सके, ठीक है। बाकी अलग-अलग स्टेट की बात करें जैसे जम्मू एंड कश्मीर, इसका कट ऑफ जो अप्रॉक्सीमेटली 55 टू 60 के बीच रह सकता है। उसके बाद बात करें जो हिमाचल का आपका हो जाएगा, इसका भी 55 टू 60 के बीच। उसके बाद नेक्स्ट बात करें जो पंजाब का हो जाएगा कोई 58 टू 63 के बीच। उसके बाद यूपी का बात करें, यूपी का कोई 70 टू 85 के बीच जो कट ऑफ जा सकता है, ठीक है। उसके बाद राजस्थान का, राजस्थान और हरियाणा का भी इसका कोई अप्रॉक्सीमेटली 72 टू 89 के बीच जो कट ऑफ है वो आपका जाएगा। इस तरह से आपने जो अपनी प्रेपरेशन करनी है और आपको प्रीवियस ईयर कंपैरिजन में भी एसएससी जीडी का चाहिए होगा तो बता सकते हो। अगर आप कितना स्कोर कर रहे हो, 70 प्लस स्कोर कर रहे हो और आपकी अगर कोई कैटेगरी है S C, S T, O B C, E W S, तो 70 में आप क्या कर सकते हो, माइनस फाइव, सिक्सटी फाइव के करीब, तो 60 प्लस जिसका स्कोर है S C, S T, O B C का, तो वो अपने आप को पूरा का पूरा जो सेफ है वो मान सकते हैं, ठीक है। तो ये था जो SSC GD cut off analysis पे मैं बात कर रहा था, तो इसी तरह आपका जो रहेगा। इसी तरह इंपॉर्टेंट वीडियोस आपको SSC GD regarding, SSC GD preparation regarding मिलती रहेंगी। आपने अच्छे से अच्छे कमेंट सेक्शन में बताना है और चैनल से फर्स्ट टाइम जुड़े हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, डाउट होगा तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिए।